हेलो, आज हम सीखेंगे कन्वर्जन किसका, सीजीपीए का परसेंटेज में। मतलब अगर आपका नंबर सीजीपीए में है और आप चाहते हो उसको परसेंटेज में चेंज करना तो क्या करोगे? सिंपल सा कंसेप्ट है, जितना आपका सीजीपीए है उसको मल्टीप्लाई कर दो 9.5 से। करना क्या है, जितना सीजीपीए है आपका मल्टीप्लाई कर दो 9.5 से, जो रिजल्ट आएगा वो आपका परसेंटेज में आएगा। यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, 9.0 सीजीपीए है, इसको परसेंटेज में आपको चेंज करना हो तो मल्टीप्लाई कर दो 9.5 से, क्या हो जाएगा 85.5 परसेंटेज। और यहाँ पे है 7.6 सीजीपीए, तो मल्टीप्लाई कर दो 9.5 से, क्या हो जाएगा 72.2 परसेंटेज। ये आप लोगों के लिए छोड़ देता हूं, कमेंट करके बताओ कि 8.4 सीजीपीए को परसेंटेज में चेंज करोगे तो कितना आएगा।